हेलो एवरीवन, हम आज पढ़ेंगे mole concept which is very important topic for 11th class syllabus and also for IIT JEE. Mole concept सबसे पहले ये देख लेते हैं Mole concept की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी और Mole concept क्या होता है, मोल क्या होगा। जैसे किसी भी सब्सटेंस की अमाउंट को मेजर करने के लिए हमें Mole concept की ज़रूरत पड़ी है। जैसे कि किसी बैंक के अंदर अगर एक कॉइन का, एक पर्टिकुलर कॉइन का मास देख लेते हैं कितना आता है, उसका वेट मेजर करके, जैसे फाइव रुपीज़ का कॉइन है उसका वेट मेजर करके ये पता चल जाता है इतना वेट है। जब उनके पास बहुत सारे फाइव रुपीज़ के कॉइन्स होते हैं, उनको एक एक करके काउंट करना जो कि डिफ़िकल्ट काम होगा, उनको हम टोटल वेट करके हम पता लगा सकते हैं कि कितने कॉइन्स हैं। अगर हमें एक कॉइन्स का वेट मेजर करके और फिर वो टोटल उसके अंदर रख के ये पता लगा सकते हैं कि कितने कॉइन्स उसके अंदर हैं। इस वजह से जो काउंटिंग वाली प्रॉब्लम है वो हमारी सोल्व हो जाएगी। इसी तरह जैसे किसी भी, जैसे बनानाज हैं, हम उनको डजन में मेजर करते हैं। किसी भी सब्सटेंस की जो क्वांटिटी मेजर करनी होती है उसके लिए किसी न किसी यूनिट की ज़रूरत ज़रूर पड़ती है। तो जैसे मोल को किसी भी सब्सटेंस की अमाउंट को, एटम्स या मॉलिक्यूल्स हैं उनकी अमाउंट को मेजर करना है तो उसमें हमें Mole concept की ज़रूरत पड़ी है। जैसे कि ए, कोई भी एटम है, जैसे कार्बन ट्वेल्व एटम, कार्बन एटम है, उसका मास कितना होगा ट्वेल्व ग्राम। जब कोई भी साइंटिस्ट अगर ट्वेल्व ग्राम कार्बन, अगर उसने वे किया है कार्बन का ट्वेल्व ग्राम, तो इसका मतलब ट्वेल्व ग्राम कार्बन किसके इक्वल होगा, एवोगैड्रो नंबर। एक एवोगैड्रो नंबर आता है जिसकी वैल्यू है six point zero two two into ten raise to power twenty three. और ये Mole concept के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है एवोगैड्रो नंबर का। साइंटिस्ट काउंट करते हैं एटम्स और मॉलिक्यूल्स को भी उनका वे करके। आप उनका वे मेजर कर लेते हो, उसके बाद साइंटिस्ट ये पता लगा सकते हैं किसी भी कंपाउंड के अंदर कितने एटम्स हैं और कितने मॉलिक्यूल्स हैं। और ये एक्सपेरिमेंट के थ्रू अगर आप किसी एलिमेंट का वे करते हो, उस वे के हिसाब से ही आप उसके अंदर ये पता लगा लोगे कि उसके अंदर कितने एटम्स होंगे और कितने मॉलिक्यूल्स होंगे। और किसी भी जो एलिमेंट है उसके अंदर हमेशा six point zero two two in into ten raise to power twenty three atoms, इतने एटम्स होंगे। और किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर एन ए मॉलिक्यूल्स होंगे। और जो मोल है लिंक है किसके बीच में, mass of atoms and number of atoms.
एटम्स का मास या मॉलिक्यूल्स का मास और नंबर ऑफ एटम्स और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, इनके बीच में एक लिंक होता है मोल। तो आप मोल की हेल्प से क्या किसी भी सब्सटेंस की जो अमाउंट है उसको अच्छे से आप मेजर कर सकते हो। ग्राम एटॉमिक मास जैसे कार्बन एलिमेंट का 12 ग्राम होता है। कार्बन का जो ग्राम एटॉमिक मास है वो कितना है? 12 ग्राम। और जब कोई भी साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंट करता है तो कार्बन का वे किया उसने 12 ग्राम, तो उसका मतलब वह जानता है कि 12 ग्राम कार्बन अगर लिया गया है तो वो किसके साथ डील कर रहा है। एवोगैड्रो नंबर कितना होगा उसका? 6.022 into ten raise to power twenty three atoms. Carbon के वो इतने एटम्स के साथ डील कर रहा है। और दूसरे वर्ड्स में आप क्या से कह सकते हो, he is working with one mole of carbon. वो वन मोल कार्बन के साथ काम कर रहा है, वो 12 ग्राम कार्बन के साथ काम कर रहा है और वो 6.022 into ten raise to power twenty three atoms of carbon के साथ काम कर रहा है वो। और ऐसे ही हम इसी चीज को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले एवोगैड्रो नंबर देख लेते हैं, फिर हम मोल की डेफिनेशन पढ़ेंगे और उसके बाद इसी टॉपिक पे हम न्यूमेरिकल्स भी करने वाले हैं जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के वे से। जैसे एवोगैड्रो नंबर क्या होता है यही जान लेते हैं। Avogadro number may be defined as the number of atoms present in one gram atom of the element और the number of molecules present in one gram molecule of the substance. किसी भी सब्सटेंस के कोई भी जो एलिमेंट है उसके अंदर कितने एटम्स प्रेजेंट हैं, या फिर कोई भी मॉलिक्यूल है उसके अंदर, कोई भी मॉलिक्यूलर सब्सटेंस है उसके अंदर कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं। क्या है जो number of atoms present in one gram atoms, किसी भी एलिमेंट के एक ग्राम एटम्स के अंदर कितने नंबर ऑफ एटम प्रेजेंट हैं, या फिर किसी भी जो सब्सटेंस के जो ग्राम मॉलिक्यूल है उसके अंदर कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है। एक ग्राम जो मॉलिक्यूल्स है, वन ग्राम कोई भी सब्सटेंस है उसके अंदर कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है। इसको आगे हम और अच्छे से समझ लेंगे। वन मोल ऑफ है hydrogen atoms means six point zero two two into ten raise to power twenty three atoms of hydrogen. अगर एक मोल हाइड्रोजन है, एक मोल ये एलिमेंट है, तो उसके अंदर कितने एटम्स होंगे? Six point zero two two into ten raise to power twenty three atoms होंगे हाइड्रोजन के। और वन मोल ऑफ मॉलिक्यूल है, एक मोल मॉलिक्यूल्स है हाइड्रोजन एच टू, उसके अंदर कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? एवोगैड्रो नंबर के ही इक्वल होंगे six point zero two two into ten raise to power twenty three molecules. और जो नंबर ऑफ एटम्स होंगे हाइड्रोजन में, मतलब एच टू जो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल है, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के अंदर जैसे टू एटॉमिसिटी टू है इसकी, तो हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसके अंदर एच टू मॉलिक्यूल के अंदर कितने एटम्स होंगे, टू इंटू एवोगैड्रो नंबर। इसी तरह जैसे one mole of oxygen molecule, oxygen molecule की बात की गई है तो O two, oxygen O two की फॉर्म में होता है। एक मोल ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है, उसके अंदर कितने ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स होंगे, एक मोल ऑक्सीजन है उसके अंदर कितने मॉलिक्यूल्स होंगे, एवोगैड्रो नंबर के equal six point zero two two into ten raise to power twenty three molecules. और इसी के अंदर वन मोल ओ टू के अंदर जो कि ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है ये, एक मोल ओ टू के अंदर कितने एटम्स होंगे, ओ टू के अंदर एटम्स पूछा गया है, दो, टू एटॉमिसिटी है तो two into six point zero two two into ten raise to power twenty three atoms of oxygen. या फिर one mole of sand particles, एक मोल सैंड पार्टिकल्स है उसके अंदर कितने पार्टिकल होंगे, एन ए पार्टिकल्स होंगे। और ए मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, एक मोल इलेक्ट्रॉन्स का क्या मतलब है, उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, एन ए इलेक्ट्रॉन्स होंगे। गाइज एन ए की वैल्यू मैंने क्या बताई है, six point zero two two into ten raise to power twenty three, ये वैल्यू आपको लर्न करनी है। फिर उसके बाद डेफिनेशन मोल की देख लेते हैं। किसी भी सब्सटेंस की क्या है, जो क्वांटिटी अमाउंट होती है उसको मेजर करने के लिए किसकी जरूरत पड़ी है, किसकी हेल्प ली है हमने, मोल की। तो वो मोल क्या होगा, फर्स्ट डेफिनेशन देख लेते हैं मास की टर्म में। A mole is defined as the amount of substance which has mass equal to gram atomic mass of the molecule. एक मोल जो एटम है वो किसके इक्वल होगा, ग्राम एटॉमिक मास के। अगर आप मास के टर्म्स में मोल की डेफिनेशन पढ़ते हो तो जो एक मोल है, एक मोल कोई भी एटम्स है उसके वो किसके इक्वल होगा, उसके ग्राम एटॉमिक मास के। या फिर एक मोल कोई मॉलिक्यूल है वो किसके इक्वल होगा, ग्राम मॉलिक्यूलर मास के। जो मॉलिक्यूल का मास होगा वो क्या है, ग्राम मॉलिक्यूलर मास। और जो एटम्स का मास होता है वो क्या होता है, ग्राम एटॉमिक मास। तो एक मोल एटम्स किसके बराबर होंगे, उसके ग्राम एटॉमिक मास के। एक मोल मॉलिक्यूल किसके बराबर होगा, उसके ग्राम मॉलिक्यूलर मास के। जैसे आप और भी देख सकते हो एग्जाम्पल, जैसे one mole of carbon atoms, एक मोल कार्बन एटम, एक मोल कार्बन एटम्स है हमारे पास, वो किसके इक्वल होंगे, उसके ग्राम एटॉमिक मास के। कार्बन के ग्राम एटॉमिक मास के इक्वल होंगे और कार्बन का ग्राम एटॉमिक मास होता है ट्वेल्व ग्राम। एंड जैसे एक मोल सोडियम एटम है वो किसके, वो सोडियम के ग्राम एटॉमिक मास के इक्वल होंगे। सोडियम का मास होता है ट्वेंटी थ्री ग्राम। एक मोल ऑक्सीजन एटम है वो किसके इक्वल, ऑक्सीजन का मास, ऑक्सीजन ओ, उसका मास होता है सिक्सटीन ग्राम, तो किसके, उसके ग्राम एटॉमिक मास के इक्वल हुए। एक मोल ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स की बात करते हैं, मॉलिक्यूल होगा ओ टू की फॉर्म में।
O two की फॉर्म में होगा, एक ऑक्सीजन का मास कितना होता है? 16, दो ऑक्सीजन है यहाँ पे तो उसका मास कितना होगा? 32 ग्राम। एक मोल ऑक्सीजन एटम्स की अलग बात थी, 16 gram oxygen O, and molecule की अलग बात है, ऑक्सीजन ओ टू मॉलिक्यूल, तो उसका मास कितना होगा? 32 ग्राम। एक मोल एच टू ओ मॉलिक्यूल है, एच टू ओ, उसका मास कितना होगा? 18 ग्राम। एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल है, उसका मास कितना? 44 ग्राम। यहाँ पे कार्बन का मास होता है 12 ग्राम, ऑक्सीजन का होता है 16 और दो ऑक्सीजन है तो 32, टोटल कितना आ जाएगा? 44 ग्राम। उसके बाद जो सेकंड डेफिनेशन है नंबर ऑफ एटम्स की फॉर्म में है, टर्म्स ऑफ नंबर, नंबर की फॉर्म में है मोल की सेकंड डेफिनेशन। जो एक मोल डिफाइंड करते हैं, एक मोल एटम्स हैं अगर, वो किसके इक्वल होंगे? एन ए एटम्स के। एक मोल जैसे कार्बन है वो किस, उसके अंदर कितने एटम्स होंगे? एन ए एटम्स। एक मोल सोडियम है उसके अंदर कितने एटम्स होंगे? एन ए सोडियम एटम्स। और एक मोल अगर मॉलिक्यूल्स हैं, एक मोल मॉलिक्यूल की बात करते हैं तो उसके अंदर कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? एन ए मॉलिक्यूल्स। और जैसे six point zero two two into ten raise to power twenty three molecules. Example, 1 mole of oxygen molecule, एक मोल ऑक्सीजन जो मॉलिक्यूल्स हैं उसके अंदर कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? Six point zero two two into ten raise to power twenty three molecules of oxygen. एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड किसके इक्वल होगा? कार्बन डाइऑक्साइड के ग्राम मॉलिक्यूलर मास के। और ग्राम मॉलिक्यूलर मास मैंने अभी कैलकुलेट किया था, कार्बन का 12, ऑक्सीजन का 16 होता है, 2 ऑक्सीजन है तो 32, और कितना आ जाएगा? 44 ग्राम के इक्वल होगा। और उसके अंदर मॉलिक्यूल्स कितने होंगे? एन ए मॉलिक्यूल्स होंगे, six point zero two two into ten raise to power twenty three molecules. Guys, third definition है in terms of volume. Volume की टर्म में थर्ड डेफिनेशन है मोल की। जैसे, अ, गैसेज की वॉल्यूम मेजर करते हैं, in case of gases a mole is defined as that amount of the gas which has a volume of 22.4 litre at standard temperature and pressure. Standard temperature pressure मतलब जो प्रेशर होगा वो होगा 1 बार और जो टेम्परेचर होता है वो होगा 25 degree Celsius temperature standard state में। तो स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर आपको ये कंडीशन है, इसके लिए बात की गई है। एक मोल डिफाइन कर रहे हैं किसी भी गैसेज के लिए, वो अमाउंट होती है उस गैस की which has a volume of 22.4 litre at standard temperature pressure. एक मोल सब्सटेंस की कितनी वॉल्यूम होगी? 22.4 लीटर वॉल्यूम होगी। कोई भी एक मोल सब्सटेंस है, जैसे example 1 mole of a gas is equal to 22.4 litre of gas at standard temperature pressure. एक मोल गैस किसके बराबर होगी? 22.4 लीटर।
एंड जैसे one mole of oxygen gas किसके इक्वल होगी? 22.4 litre of oxygen at standard temperature and pressure. And next है जैसे one mole of carbon dioxide, एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड किसके इक्वल होगी? 22.4 लीटर के इक्वल। एक मोल कोई भी सब्सटेंस है उसकी वॉल्यूम हमेशा किसके इक्वल होगी? 22.4 लीटर के इक्वल। लेकिन कंडीशन क्या हो? स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर की बात की गई हो उसमें। और उसके बाद जो Mole concept है आयनिक कंपाउंड्स के लिए, आयनिक कंपाउंड के लिए Mole concept क्या है? One mole of an ionic compound defined as the amount of substance which has more equal to gram mass equal to gram formula mass और which contains Avogadro number. जो एक मोल कोई भी आयनिक कंपाउंड है वो हमेशा किसके इक्वल होगा? जो उसका फॉर्मूला मास होगा वो उसके इक्वल होगा। जैसे एक मोल NaCl है, एक मोल कोई भी आयनिक कंपाउंड है हमेशा किसके इक्वल होगा? उसके ग्राम फॉर्मूला मास के इक्वल होगा। और उसके अंदर नंबर ऑफ एट आयंस या कितने होंगे? अवोगैड्रो नंबर के इक्वल होंगे उसके अंदर। जैसे one mole of NaCl is equal to 58.5 gram of NaCl। ये कैसे आया? जैसे NaCl sodium का जो मास है वो होता है 23 ग्राम और जो Cl chlorine है इसके अंदर वो होता है 35.5 ग्राम। टोटल इनका ऐड करके कितना आया? 58.5 ग्राम। एक मोल NaCl का मास कितना होगा? उसके ग्राम फॉर्मूला मास के इक्वल आएगा 58.5 ग्राम ऑफ NaCl। और यही है Mole concept आयनिक कंपाउंड्स के लिए। और वन मोल ऑफ NaCl के अंदर फार्मूला यूनिट कितनी होंगी? अवोगैड्रो नंबर के equal 6.022 into ten raise to power twenty three formula unit होंगी। और इसके अंदर जो Na positive ions भी कितने होंगे? अवोगैड्रो नंबर के इक्वल होंगे। और Cl negative ions भी कितने होंगे? अवोगैड्रो नंबर के इक्वल होंगे। ऐसे ही जैसे एक मोल Na2CO3 है, एक मोल सोडियम कार्बोनेट है, वो उसका मास देख लेते हैं हम कितना आता है, 106 ग्राम आता है उसका मास। तो एक मोल आयनिक कंपाउंड किसके इक्वल हुआ? उसके ग्राम फॉर्मूला मास के इक्वल आएगा। तो गाइज ये था कंप्लीट Mole concept। अब इसके साथ हम पढ़ेंगे जो न्यूमेरिकल्स हैं, इसी के बेसिस पे जो न्यूमेरिकल्स हैं आगे हम वो करेंगे अभी। तो चलिए शुरू करते हैं problem based on Mole concept। First question है, calculate the mass of an atom of silver and a molecule of carbon dioxide. आपको कैलकुलेट करना है सिल्वर के एक एटम का मास और कार्बन डाइऑक्साइड के एक मॉलिक्यूल का मास।
तो सबसे पहले जो एक मोल सिल्वर एटम्स हैं उसका मास कितना होगा? उसका मास उसके ग्राम एटॉमिक मास के इक्वल होता है। एक मोल कोई भी एटम है उसका मास किसके इक्वल आएगा? उसके ग्राम एटॉमिक मास के। और सिल्वर का एटॉमिक मास होता है 108 ग्राम। तो एक मोल सिल्वर एटम्स का मास कितना आएगा? 108 ग्राम। और एक मोल कोई भी एटम है उसके अंदर कितने एटम्स होंगे? अवोगैड्रो नंबर के इक्वल। आपको ये दो रिलेशन अच्छे से पता हो। एक मोल कोई भी सब्सटेंस है उसका मास तो आता है उसके ग्राम मॉलिक्यूलर मास या ग्राम एटॉमिक मास के, और उसके जो नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं उसके अंदर या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने हैं वो होते हैं एवोगैड्रो नंबर के इक्वल। तो एक mole silver atoms is equal to gram atomic mass 108 gram और is equal to number of atoms Avogadro number 6.022 into ten raise to power 23 atoms. और जो 6.022 into ten raise to power 23 atoms है सिल्वर के, उसका मास कितना है? 108 ग्राम। और एक एटम सिल्वर का मास निकालना है तो एक एटम सिल्वर का मास क्या आ जाएगा? 108 डिवाइडेड में ये ले जाएँगे हम और ये आंसर आ जाएगा हमारा 1.793 into ten raise to power minus twenty two gram. उसके बाद एक मॉलिक्यूल कार्बन डाइऑक्साइड का मास, तो सबसे पहले जो 1 मोल कार्बन डाइऑक्साइड है उसका मास कितना आएगा? उसके ग्राम मॉलिक्यूलर मास के इक्वल आएगा और उसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास होता है 44 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड का। एक मोल सी ओ टू है किसके इक्वल? 44 ग्राम के इक्वल। और नंबर ऑफ एटम्स कितने? N A molecule, sorry number of molecules कितने? एन ए मॉलिक्यूल्स। तो ये लिख दिए दोनों चीजें, उसका मास लिखा, एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड उसके ग्राम मॉलिक्यूलर मास के इक्वल होगा और उसके जो एवोगैड्रो नंबर है इतने मॉलिक्यूल्स के इक्वल होगा। और जो 6.022 into ten raise to power 23 molecules हैं कार्बन डाइऑक्साइड के, उनका मास कितना है? 44 ग्राम। इन दोनों चीज़ों को हम कंपेयर करके बता सकते हैं। जो एवोगैड्रो नंबर है उसका मास कितना है? 44 ग्राम। और एक मॉलिक्यूल का मास कितना आएगा? 44 divided by this Avogadro number. Last में हमारा आंसर ये आ जाएगा। सेकंड प्रॉब्लम देखते हैं। How many atoms and molecules of sulphur present in 64 gram of सल्फर एस एट, जो सल्फर होता है वो नेचर के अंदर एस एट की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। उसकी जो एटॉमिसिटी है, number of atoms in sulphur molecule कितनी आएगी, एट आ जाएगी। और how many atoms and molecules of sulphur are present in 64 gram of sulphur. जो एस एट है सल्फर, उसके 64 ग्राम के अंदर कितने एटम्स और मॉलिक्यूल्स होंगे। तो सबसे पहले molecular mass of sulphur, sulphur किसकी फॉर्म में होता है, एस एट की फॉर्म में। तो इसका मॉलिक्यूलर मास, एक सल्फर है उसका मास होता है 32 ग्राम, तो एस एट है तो आठ सल्फर एटम्स हो गए, उनका मॉलिक्यूलर मास कितना आ गया एस एट मॉलिक्यूल्स का, thirty two into eight, two fifty six unit आ गया। और one mole of sulphur molecule, अगर एक मोल सल्फर मॉलिक्यूल है, एक मोल कोई भी सब्सटेंस है, वो कितने मॉलिक्यूल्स होंगे उसमें, अवोगाड्रो नंबर के इक्वल मॉलिक्यूल्स होंगे। 256 ग्राम सल्फर के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स हैं, अवोगाड्रो नंबर के इक्वल मॉलिक्यूल्स हैं। और हमें तो पता करना है मॉलिक्यूल्स कितने ग्राम में, 64 ग्राम सल्फर में। 256 का हमें पता है, और वन का कितने आ जाएंगे अवोगाड्रो नंबर, एक मॉलिक्यूल के अंदर अवोगाड्रो नंबर डिवाइडेड बाय 256, और 64 के अंदर कितने आ जाएंगे Avogadro number divided by 256 multiply 64, और लास्ट में हमारा आंसर निकल के आएगा 1.506 into ten raise to power twenty three molecules. और उसके बाद नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स तो हमें पता चल गया, लेकिन हमें निकालना है number of atoms. S eight जो सल्फर मॉलिक्यूल्स है उसके अंदर नंबर ऑफ एटम्स। गाइस जो सल्फर मॉलिक्यूल है, one mole of sulphur contains, एक मॉलिक्यूल है जो सल्फर का, एक मॉलिक्यूल है सल्फर का एस एट, उसके अंदर कितने एटम्स हैं, आठ सल्फर एटम्स हैं एस एट के अंदर, एक मॉलिक्यूल के अंदर। और हमारे सिक्सटी फोर के अंदर मॉलिक्यूल्स कितने हैं, one point five zero six into ten raise to power twenty three molecules. Sixty four के अंदर निकालना हमें, तो एक मॉलिक्यूल के अंदर तो आठ सल्फर एटम, एंड इतने मॉलिक्यूल के अंदर आठ से आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, और लास्ट में आएगा one point two zero four eight into ten raise to power twenty four, इतने सल्फर एटम्स आ जाएंगे।
उसके बाद थर्ड सैंपल प्रॉब्लम है, calculate the number of molecules present in, first point is 34.20 gram of cane sugar.
And in 1 liter of water, assuming that density of water is 1 gram per centimeter cube. And third point is in 1 drop of water having mass is equal to 0.05 gram, 0.05 gram. Number of molecules calculate करने हैं 34.20 ग्राम ऑफ केन शुगर। सबसे पहले जो केन शुगर का फॉर्मूला है C twelve H twenty two O eleven और 1 मोल ऑफ केन शुगर जो एक mole C twelve H twenty two O eleven है वो किसके इक्वल होगा? उसके मॉलिक्यूलर मास के। मॉलिक्यूलर मास आप ऐसे कैलकुलेट कर सकते हो, कार्बन का मास होता है 12 एंड 12 कार्बन एटम्स हैं और, और हाइड्रोजन का मास होता है 1 ग्राम और 20 एटम्स है तो 20 से मल्टीप्लाई, प्लस ऑक्सीजन का मास होता है 16 एंड 11 ऑक्सीजन एटम है तो मल्टीप्लाई बाई 11, तो टोटल मास आया 342 ग्राम। 342 ग्राम आया। उसके बाद जो 342 ग्राम ऑफ केन शुगर है उसके अंदर एक मोल का ही मास है ना ये, तो एक मोल के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? अवोगाड्रो नंबर के इक्वल, और एक मोल का मास कितना? 342 ग्राम। तो मास और मॉलिक्यूल्स भी आपस में क्या होंगे? इक्वल, क्योंकि एक मोल का मास 342 ग्राम और एक मोल के अंदर मॉलिक्यूल्स कितने? अवोगाड्रो नंबर के इक्वल, तो अवोगाड्रो नंबर का ही तो मास है ना वो। तो 342 gram of cane sugar contains 6.022 into ten raised to power 23 molecules. और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालने किसमें है? 34.20 ग्राम में। तो three third, one gram of cane sugar में कितने आ जाएंगे? अवोगाड्रो नंबर डिवाइडेड बाई 342 और 34.2 ग्राम, अ, केन शुगर में कितने आ जाएंगे? मल्टीप्लाई बाई 34.20, तो आंसर आ जाएगा 6.022 into ten raise to power 22 molecules. उसके बाद in 1 litre of water assuming the density of water is 1 gram per centimetre cube, एक लीटर वाटर के अंदर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालने हैं, वॉल्यूम दे रखी है और डेंसिटी दे रखी है। और गाइस जो फॉर्मूला होता है डेंसिटी का, density is equal to mass upon volume. यहाँ पे वॉल्यूम दे रखी है और डेंसिटी दे रखी है, तो हम इसकी हेल्प से क्या कैलकुलेट कर सकते हैं? मास। तो सबसे पहले 1 मोल ऑफ वाटर का मास कितना होगा? 18 ग्राम। एक मोल वाटर का मास 18 ग्राम और उसके अंदर मॉलिक्यूल्स कितने? अवोगाड्रो नंबर के इक्वल। और mass of 1 litre of water, जो क्योंकि हमें तो 1 लीटर में निकालना है ना नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, तो सबसे पहले उसका मास निकाल लेते हैं। जो 1 लीटर वाटर है उसका मास क्या आएगा? वॉल्यूम और डेंसिटी की मल्टीप्लाई कर देंगे मास निकालने के लिए। मास इज इक्वल टू Density into volume. Density और वॉल्यूम की मल्टीप्लाई की तो यहाँ से वॉल्यूम कितनी, वन लीटर, वन लीटर मतलब थाउजेंड एम एल, एम एल में चेंज कर दिया। और डेंसिटी कितनी है, वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। आप वन ग्राम पर एम एल भी लिख सकते हो पर मिलीलीटर। जो सेंटीमीटर क्यूब है वन एम एल किसके इक्वल होता है, वन सेंटीमीटर क्यूब के। तो इसकी जगह आप ग्राम, अ, पर एम एल लिख सकते हो। यहाँ से मास कितना आया, थाउजेंड ग्राम। कितना मास आया हमारा यहाँ से, थाउजेंड ग्राम। उसके बाद थाउजेंड ग्राम के अंदर अब हमें तो मॉलिक्यूल्स निकालने हैं, क्योंकि वन लीटर और डेंसिटी दे रखी थी उसके अंदर पूछे हैं, तो उनमें से मास कितना आया, थाउजेंड ग्राम। अब थाउजेंड ग्राम के अंदर कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे वाटर के। सबसे पहले एटीन ग्राम के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स हैं, एटीन ग्राम के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स, एन ए मॉलिक्यूल्स, और वन ग्राम के अंदर एन ए बाई एटीन, और थाउजेंड ग्राम के अंदर कितने, N A by eighteen multiply by thousand, और आंसर आ जाएगा three point three four six into ten raise to power twenty five molecules. दोबारा देख लेते हैं, एटीन ग्राम के अंदर कितने एन ए, एक के अंदर कितने एन ए बाई एटीन, और थाउजेंड के अंदर कितने एन ए बाई एटीन और मल्टीप्लाई बाई थाउजेंड। फिर थर्ड पार्ट है, in one drop of the water having mass is equal to zero point zero five gram. Molecules निकालने हैं एक ड्रॉप वाटर और मास कितना zero point zero five gram. Zero point zero five gram के अंदर निकालने हैं अब की बार। एक मोल वाटर के अंदर मास कितना एटीन ग्राम, मॉलिक्यूल्स कितने एवोगैड्रो नंबर के इक्वल। एक ड्रॉप वाटर का मास कितना zero point zero five gram, eighteen gram जो एच टू ओ है उसमें कितने मॉलिक्यूल्स एवोगैड्रो, और जीरो पॉइंट जीरो फाइव के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स। सबसे पहले एटीन में कितना एन ए, उसके बाद वन में कितना एन ए बाई एटीन, और जीरो पॉइंट जीरो फाइव में कितना मल्टीप्लाई कर देंगे जीरो पॉइंट जीरो फाइव से, और फिर आंसर आ जाएगा हमारा, अ, अ, one point six seven three into ten raise to power twenty one molecules. फिर फोर्थ सैंपल प्रॉब्लम देखते हैं। Calculate the number of atoms of the constituent elements in 53 gram of Na2CO3. 53 gram sodium carbonate के अंदर नंबर ऑफ एटम्स कैलकुलेट करने हैं। जो एक मोल Na2CO3 होगा वो ग्राम फार्मूला मास है जो Na2CO3 का उसके इक्वल आएगा। स्टूडेंट्स, ए, सोडियम का मास होता है 23, दो सोडियम है तो दो से मल्टीप्लाई, प्लस कार्बन का मास 12, ऑक्सीजन का होता है 16, तीन ऑक्सीजन है तो 3 से मल्टीप्लाई, टोटल कितना आ गया 106 ग्राम।
एक mole Na2CO3 का मास कितना आया? 106 ग्राम। और फिर हमें निकालने हैं नंबर ऑफ एटम्स निकालने 53 ग्राम के अंदर। 106 ग्राम Na2CO3 में कितने मोल हैं? 1 मोल। जो 53 gram of Na2CO3 में कितने होंगे? एक ग्राम के अंदर कितने? One by one hundred six. और 53 में कितने? One by one hundred six multiply by 53 कितने मोल आएंगे? 0.5 mole of Na2CO3. But 1 mole of Na2CO3 contains 2 mole of Na positive. जो Na2CO3 का एक मोल है उसके अंदर आयंस कितने? 2 Na positive ions हैं और CO3 2 negative ions, एक, एक CO3 2 negative ions होगा और 2 Na positive ions होंगे। और 2 Na positive ions मतलब 2 into Avogadro number 2 into six point zero two two into ten raise to power twenty three Na positive ions, क्योंकि दो सोडियम है ना, 2 Na positive है तो 2 इंटू Na ions होंगे। और जो एक मोल के अंदर इतने 0.5 मोल में कितने होंगे? 0.5 से आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। और दोबारा जो 1 mole of Na2CO3 है contains 1 mole of carbon atoms. एक मोल Na2CO3 में कितने? 1 मोल ऑफ कार्बन एटम्स। एक मोल Na2CO3 में कार्बन कितना? 1 मोल कार्बन एटम्स, मतलब six point zero two two into ten raise to power twenty three carbon atoms. और 0.5 mole Na2CO3 में कितने? क्योंकि हमें तो किस में चाहिए 0.5 मोल के अंदर, क्योंकि जो, अ, ये है 0.5 mole Na2CO3 है 53 gram of Na2CO3, sorry 53 gram Na2CO3 में चाहिए और 53 ग्राम Na2CO3 किसके इक्वल है? 0.5 mole of Na2CO3। तो हमें सब कुछ 53 ग्राम में चाहिए, मतलब हमें सब कुछ हाफ मोल के अंदर चाहिए। एक mole Na2CO3 में एक मोल कार्बन एटम है और Na carbon atoms हैं। 0.5 में कितने मल्टीप्लाई बाई 0.5, यहाँ से ही आंसर आ जाएगा। और फिर हमें चाहिए, अ, अ, further 1 mole of Na2CO3 contains oxygen कितने? 3 mole oxygen. Na2CO3 का पूरा एक मोल है तो ऑक्सीजन तो 3 एटम्स है ना, टोटल ऑक्सीजन के कितने मोल हुए? 3 मोल ऑक्सीजन एटम और 3 into six point zero two two into ten raise to power twenty three oxygen atoms. And 0.5 mole of Na2CO3 will contains 0.5 mole के अं-, अंदर Na2CO3 में कितने होंगे ऑक्सीजन? आप 3 से, अ, ये 0.5 से मल्टीप्लाई कर सकते हो और लास्ट में हमारा ये आंसर आ जाता है। तो गाइज उसके बाद जो सैंपल प्रॉब्लम फिफ्थ।
Sample problem fifth, calculate the number of molecules present in 350 centimeter cube of ammonia gas at 273 Kelvin and atmospheric pressure 2 atmosphere pressure given है यहाँ पे 2 एटमॉस्फेयर। तो हमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालने हैं कि इसमें 350 सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम है अमोनिया की और टेम्परेचर है 273 केल्विन और प्रेशर है 2 एटमॉस्फेयर प्रेशर। तो हम इस मेथड से डायरेक्ट कर सकते हैं। जो गैस इक्वेशन होती है, ideal gas equation PV is equal to N R T, यहाँ से हम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स मोल निकाल लेते हैं सबसे पहले, फिर मॉलिक्यूल्स काउंट कर लेंगे। पी क्या है यहाँ पे प्रेशर, एंड वी क्या है volume of gas, and N number of moles, and R universal gas constant, और टेम्परेचर, टेम्परेचर टी यहाँ पे टेम्परेचर है जो कि दे रखा है न्यूमेरिकल के अंदर। यहाँ से एन क्या आ जाएगा, N is equal to P V upon R T. R universal gas constant होता है, अलग अलग सिचुएशन में इसकी अलग अलग वैल्यूज होंगी अलग अलग यूनिट के साथ, बार में, लीटर एटमॉस्फेयर में, या फिर जूल पर केल्विन पर मोल की अलग अलग वैल्यूज होती हैं यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की। तो अगर मतलब प्रेशर टू एटमॉस्फेयर यहाँ पे आप पुट करते हो N is equal to P V upon R T, P pressure दे रखा है 2 एटमॉस्फेयर एंड वी वॉल्यूम कितनी 350 सेंटीमीटर क्यूब। अगर आप इसको जैसे आर की वैल्यू यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की वैल्यू 0.0821 प्रेशर की फॉर्म में लीटर एटमॉस्फेयर पर केल्विन पर मोल ये होती है। जब टेम्प क्या है एटमॉस्फेयर में लेते हैं प्रेशर और वॉल्यूम किसमें लीटर के अंदर और टेम्परेचर केल्विन में, तो 350 सेंटीमीटर क्यूब ऑफ वॉल्यूम जो दे रखी है उसको हम किसमें कन्वर्ट करेंगे लीटर के अंदर, 350 सेंटीमीटर क्यूब। और जो 1 सेंटीमीटर क्यूब है वो होता है ten raise to power minus three litre. तो सेंटीमीटर क्यूब को लीटर में कन्वर्ट करना है तो आप ten raise to power minus three से मल्टीप्लाई कर सकते हो या 350 को आप ten raise to power three से डिवाइड कर सकते हो, तो कितना आ जाएगा 0.350 लीटर, ये वैल्यू आ जाएगी। तो पुट कर लेते हैं यहाँ पे P V, P pressure 2 atmosphere, volume three fifty zero point three five zero litre and R universal gas constant 0.0821 litre atmosphere पर केल्विन पर मोल। ये यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की वैल्यू तब यूज करते हैं जब वॉल्यूम हमारे लीटर में हो, टेम्परेचर केल्विन के अंदर और प्रेशर किसमें एटमॉस्फेयर में, और टी टेम्परेचर जो दे रखा है 273 केल्विन। तो नंबर ऑफ मोल्स कितने आए यहाँ से 0.0312 मोल आए। और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स चाहिए हमें तो 1 मोल अमोनिया के अंदर जब 1 मोल होगा अमोनिया का तो उसमें कितने मॉलिक्यूल्स होंगे एन ए मॉलिक्यूल्स।
Avogadro number six point zero two two into ten raise power twenty three molecules, लेकिन हमें तो इतने मोल में चाहिए molecules. Zero point zero three one two mole में कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आ जाएँगे? आप अवोगैड्रो नंबर को zero point zero three one two से मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना आ जाएगा? One point eight eight into ten raise to power twenty two molecules आ जाएँगे, जो कि अमोनिया गैस के अंदर हमें निकालने थे। इतने वॉल्यूम हमारी गिवन थी, टेम्परेचर गिवन है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की वैल्यू हमें पता है, याद करनी होती है, और जो प्रेशर दे रखा है, और यहाँ से नंबर ऑफ मोल्स निकाल लिए, एन की value, number of moles, number of moles निकाल के हमें एक मोल अमोनिया के अंदर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने हैं वो पता है, तो इतने मोल के अंदर हम निकाल देंगे मल्टीप्लाई करके, तो आंसर आ जाएगा हमारा one point eight eight into ten raise to power twenty two molecules. उसके बाद आप देख सकते हो सैंपल प्रॉब्लम एट, आपको खुद भी ट्राई करनी है, ये सिक्स सेवन थी अपने आप करनी है। जो सैंपल प्रॉब्लम एट है, calculate the mass of zero point one mole of potassium nitrate. Zero point one mole potassium nitrate का मास कैलकुलेट करना है। जो एक मोल पोटेशियम नाइट्रेट का मास है वो तो हमें पता है, क्योंकि जो उसका वो मोलिकुलर मास होगा वही होगा एक मोल का मास। तो पोटेशियम का मास थर्टी नाइन, नाइट्रोजन का फोर्टीन, ऑक्सीजन का सिक्सटीन, तीन ऑक्सीजन है, तीन से मल्टीप्लाई तो कितना आ जाएगा? वन हंड्रेड वन ग्राम आ जाएगा। एक मोल का मास हमें पता है और जीरो पॉइंट वन मोल का निकालना है तो मल्टीप्लाई करके निकाल लेंगे, बिल्कुल इजी है। उसके बाद जो सेकंड पार्ट है, one into ten raise to power twenty three molecules of methane, इतनी इसका मास निकालना है। मॉलिक्यूल्स हैं जो मीथेन के ten raise to power twenty three molecules, उनका मास निकालना है। हमें एक मोल मीथेन का मास पता है कितना, सिक्सटीन ग्राम। एक मोल मीथेन का मास है सिक्सटीन ग्राम और उसके अंदर मॉलिक्यूल्स कितने होंगे अवोगैड्रो नंबर के equal, six point zero two two into ten raise to power twenty three molecules. एक मोल अमो-, अ, मीथेन का मास सिक्सटीन ग्राम, उसके अंदर मॉलिक्यूल्स कितने अवोगैड्रो नंबर के इक्वल। तो जो six point zero two two ten raise to power twenty three molecules हैं मीथेन के, उनका मास कितना सिक्सटीन ग्राम। एक का मास कितना सिक्सटीन बाई अवोगैड्रो नंबर, और ten raise to power twenty three का मास कितना, इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर कितना आ जाएगा two point six five seven gram. और जो लास्ट है one hundred twelve centimetre cube of hydrogen at standard temperature pressure, mass निकालना है एक सौ बारह सेंटीमीटर क्यूब ऑफ हाइड्रोजन। हमें पता है एक मोल हाइड्रोजन का मास टू ग्राम और उसकी वॉल्यूम फिक्स होती है स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर पे बाईस पॉइंट चार लीटर और सेंटीमीटर क्यूब में ten raise to power three से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना? बाईस चार सौ सेंटीमीटर क्यूब। एक मोल हाइड्रोजन का मास दो ग्राम, वॉल्यूम कितनी? बाईस चार सौ centimetre cube at standard temperature pressure. तो उसके बाद 22,400 centimetre cube of hydrogen gas at standard temperature pressure have mass 2 gram. कितना होगा? 2 ग्राम। और हमें एक में निकालना है तो 1 centimetre cube of hydrogen at standard temperature pressure है मास 2 बाई 22,400 एंड 112 सेंटीमीटर क्यूब में निकालना है तो मल्टीप्लाई बाई 112, कितना आंसर आ जाएगा? 0.01 ग्राम। तो गाइज ये थे हमारे numericals sample problem based on mole concept. बाकी न्यूमेरिकल्स आपको खुद ट्राई करने हैं 10 तक। So thank you guys.